अगर आपको इतिहास में दिल्चस्पी है, तो जारखंड के इन पांच अहम पलों के बारे में सुनना तो बनता है। सबसे पहले, 15 नवंबर 2000 को जारखंड राज्य का बर्ग, लाखों लोगों के लिए खुशी और प्राइड का पल। अगला, 1855 का संथाल रिबेलियन, अंग्रेजों के जुल्म के खिलाफ खड़े हुए बहादुर आदिवासी, सच्ची हिम्मत की मिसाल, 19. सदी के अंत में हुए बिरसा मुंडा अंदोलन को मत भूलियेगा, आदिवासी नेता बिरसा मुंडा ने आजादी और इंसाफ की लड की अर्थ व्यवस्था का नक्षा ही बदल दिया, आखिर में 1908 का एतिहासिक छोटा नागपुर काश्टकारी एक्ट, इसने आदिवासी समुदायों के जमीन के अधिकारों की रक्षा की, उनकी विरासत और आजीविका को सुरक्षित किया, तो ये रहे वो पांच पल, जो ना सिर्फ जारखंड को परिभाशित करते हैं, बलकि इसके समरिद्ध और लचीले इतिहास को भी उजागर करते हैं, जिग्यासू बने रहें, प्रेरित बने रहें